आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि CSC से covid vaccine registration कैसे किया जाता है। जी हां, अब आप अपने CSC centre पर बैनर लगा सकते हैं कि हमारे यहां covid vaccine registration किया जाता है और आप हर उस पर्सन का covid vaccine registration कर सकते हैं जिसकी एज 18 साल से ज़्यादा है। सो इस वीडियो में मैं आपको CSC के थ्रू covid vaccine registration का complete process दिखाने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। covid vaccine registration के लिए आपको इस लिंक पर क्लिक करना होगा। ये आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और साथ ही डिजिटल सेवा पोर्टल में भी आपको ये मिल जाएगा। इस पर आप क्लिक करेंगे। इसमें आप अपने CSC के थ्रू लॉगिन करेंगे, लॉगिन विद CSC connect. काफी सिंपल यूजर इंटरफेस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने कितने रजिस्ट्रेशन किए हैं और आपने आज कितने रजिस्ट्रेशन किए हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप यहाँ कस्टमर का मोबाइल नंबर डालेंगे। इसके बाद सेंड OTP पर क्लिक करेंगे। मोबाइल नंबर पर एक OTP send किया जाएगा, वो OTP आप यहाँ डालेंगे और वेरीफाई OTP पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने ये डैशबोर्ड आ जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं एक मोबाइल नंबर से 4 लोगों को आप रजिस्टर कर सकते हैं। तो आप यहाँ ऐड बेनिफिशरी पर क्लिक करेंगे। जितने लोगों को आप अपने CSC centre के थ्रू रजिस्टर करेंगे उनको वैक्सीन लगने के बाद उनका सर्टिफिकेट भी आप इसी पोर्टल से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको बेनिफिशरी का नाम डालना होगा जिसका आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। यहाँ पर आप ईयर ऑफ बर्थ डालेंगे, किस ईयर में वो पैदा हुआ है जिसका आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। अगर उसको कोई और बीमारी है तो आप इसको यस करेंगे, वरना नो कर देंगे। इसके बाद जेंडर चूज करेंगे, यहाँ पर आईडी टाइप चूज करेंगे। इसमें आप Aadhaar card, driving licence, PAN card, passport, pension passbook, NPR smart card और वोटर आईडी कार्ड दे सकते हैं। जैसे कि मैं पैन कार्ड चूज कर लेता हूं। तो यहाँ पर आपको आईडी का नंबर डालना होगा। जो भी आईडी आप यहाँ पर चूज करेंगे उसका नंबर यहाँ पर डाल देंगे। इसके बाद सबमिट। एक बेनिफिशरी ऐड हो चुका है। इसी तरह से आप 4 लोगों को एक ही नंबर में ऐड कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि किसी एक फैमिली के 3 या 4 मेंबर्स होते हैं, तो आप उनको एक ही मोबाइल नंबर में ऐड कर सकते हैं। ऐड बेनिफिशरी पर क्लिक करेंगे सेकंड बेनिफिशरी ऐड करने के लिए। इसमें भी आप बेनिफिशरी का name, year of birth, index, gender, ID type और आईडी वैल्यू डालकर सबमिट पर क्लिक करेंगे। सेकंड बेनिफिशरी सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। अब जितने भी बेनिफिशरीज आपने ऐड किए हुए हैं आप उन सब के लिए अलग अलग अपॉइंटमेंट्स ऐड कर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन सी डोज है, जैसे कि ये डोज 1 है। अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए आप शेड्यूल पर क्लिक करेंगे, जिसकी भी आप अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हैं। अपॉइंटमेंट के लिए 2 ऑप्शन दिए गए हैं, या तो आप बाय पिन कोड सर्च कर सकते हैं या आप बाय डिस्ट्रिक्ट सर्च कर सकते हैं कोविड वैक्सीनेशन सेंटर। चलिए हम बाय पिन कोड पर क्लिक करेंगे और इसमें यहाँ पर पिन कोड डालेंगे। पिन कोड डालकर सर्च पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपने पिन कोड डाला हुआ है उस पिन कोड पर जितने भी वैक्सीनेशन सेंटर हैं उन सबकी आपके सामने एक लिस्ट आ जाएगी। किस सेंटर पर किस डेट को कितने स्लॉट्स अवेलेबल हैं ये भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो जिस डेट को भी आप बुक करना चाहते हैं आप उसके सामने क्लिक करेंगे। जैसे कि हमें 27 मई को बुक करना है और इस सेंटर पर बुक करना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप टाइम स्लॉट बुक कर लेंगे, किस टाइम आप जाना चाहते हैं वैक्सीन लगवाने के लिए, तो इसमें आप कोई भी एक टाइमिंग चूज करेंगे। इसके बाद कंफर्म एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे तो अपॉइंटमेंट बुक हो जाएगी और उसी डेट को जिसका आपने रजिस्ट्रेशन किया है उसको जाना होगा इसी वैक्सीनेशन सेंटर पर जिसका एड्रेस यहाँ पर दिया गया है, और इसी टाइम पर जाएंगे जो टाइम यहाँ पर चूज किया है, और उसी आईडी प्रूफ के साथ जाएंगे जो आईडी प्रूफ यहाँ रजिस्ट्रेशन के समय दिया है। ओरिजिनल आईडी प्रूफ साथ में होना चाहिए और वहाँ पर वैक्सीन लग जाएगी, जिसके लिए कुछ पेमेंट भी करना होता है जो सभी सेंटर्स पर अलग अलग हो सकता है covid vaccine के अकॉर्डिंग। सो इस तरह से आप अपने CSC centre के थ्रू covid vaccine का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।